हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों बेसिकली आज हम बात करेंगे कि जब आपको अपने घर में प्लम्बिंग का काम करवाना होता है तो प्लम्बिंग के काम में कौन-कौन से तो डिफरेंट टाइप के पाइप यूज किए जाते हैं और कौन से पाइप की क्या इंपॉर्टेंस है, और दूसरा कि एक प्लम्बर किस पाइप की फिटिंग का क्या रेट आपसे चार्ज करता है। इससे आपको अपने घर में प्लम्बिंग का काम कराते समय बहुत हेल्प होगी, क्योंकि ज्यादातर लोग वही पाइप फिटिंग में यूज कर लेते हैं जो उन्हें प्लम्बर रिकमेंड करता है। हालांकि प्लम्बर भी आपको गलत नहीं बताता, पर थोड़ी बहुत नॉलेज तो आपको भी होनी चाहिए, क्योंकि घर बनाने में आपकी हार्ड एंड मनी यूज होती है। इसलिए यह जरूरी है कि प्लम्बिंग पाइप की बेसिक नॉलेज आप जरूर लें। तो आज की इस वीडियो में मैं स्पेशली आपको प्लम्बिंग में यूज होने वाले डिफरेंट तरह के पाइप्स और उनकी फिटिंग का लेबर चार्ज डिटेल में बताऊंगा कि कौन सा प्लम्बिंग पाइप कहां यूज करना है और कौन सी फिटिंग का एक प्लम्बर आपसे कितना चार्ज करता है। तो वीडियो इंपॉर्टेंट है या नहीं ये तो आप हमें बताओगे वीडियो देखने के बाद। बस मेरी आप लोगों से एक ही गुजारिश है कि वीडियो देखने के बाद अगर आपको लगता है कि वीडियो इंफॉर्मेटिव है तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना न भूलिएगा। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। देखिए फ्रेंड्स, किसी भी बिल्डिंग या घर की प्लम्बिंग और सैनिटरी में डिफरेंट टाइप्स के पाइप यूज किए जाते हैं इनके पर्पजेज के बेस पर, जैसे कि वाटर डिस्ट्रीब्यूशन के लिए, ड्रेनेज के लिए और वेस्ट डिस्पोजल के लिए। आमतौर पर किसी भी घर में वेस्ट वाटर डिफरेंट प्लेसेस से प्रोड्यूस होता है, जैसे कि किचन, बाथरूम, टॉयलेट एक्सेट्रा। और ये सारा वेस्ट वाटर एक पाइप से नहीं कैरी किया जाता, इसके लिए अलग-अलग डिफरेंट तरह के पाइप यूज किए जाते हैं, जैसे सॉइल पाइप जो ह्यूमन सॉलिड वेस्ट को आपके टॉयलेट से सेप्टिक टैंक तक ले जाने के लिए डाला जाता है। मींस जो 4 इंच का पाइप आपके कमोड से सेप्टिक टैंक तक डाला जाता है उसे सॉइल पाइप कहते हैं। दूसरा है वेस्ट वाटर पाइप। यह पाइप सिर्फ किचन, बाथरूम और वॉश बेसिन के पानी को कैरी करने के लिए डाला जाता है, इसे वेस्ट वाटर पाइप कहते हैं, जिसका साइज 30 से 75 एमएम तक रखा जाता है। यह पाइप सॉलिड वेस्ट को कैरी नहीं करता। तीसरा है रेन वाटर पाइप। यह पाइप हमारी छत पर जो बरसात का पानी इकट्ठा होता है उसे कैरी करता है। इस पाइप का डाया भी 75 एमएम से कम नहीं रखा जाता। और चौथा है वेंट पाइप। यह पाइप सभी तरह की गैसेस को कैरी करने के लिए डाला जाता है ताकि आपके टॉयलेट बाथरूम में स्मेल ना रहे, जिसको छत के टॉप पर दिया जाता है और इसके लिए मिनिमम 50 एमएम डाया का पाइप यूज किया जाता है। तो इन सभी पर्पजेज के लिए हमारे घर की प्लम्बिंग में मेनली 5 तरह के डिफरेंट पाइप सबसे ज्यादा यूज किए जाते हैं, जैसे कि PPR pipe, PVC pipe, UPVC pipe, CPVC pipe और GI पाइप। तो आइए इन पाइप्स के बारे में थोड़ी बेसिक जानकारी समझ लेते हैं कि किस पाइप को कहां यूज किया जाता है और किस पाइप को यूज करने के क्या फायदे और क्या नुकसान है। तो पहला है पीपीआरसी पाइप, जिसकी फुल फॉर्म होती है polypropylene random copolymer plastic pipe. इस पाइप की थिकनेस PVC पाइप के मुकाबले ज्यादा होती है, इसीलिए यह पाइप बहुत ही स्ट्रॉन्ग और ड्यूरेबल होता है, जिसका हर तरह की इन्वायरमेंटल कंडीशन में भी 50 साल से भी ऊपर लाइफ स्पैन रहता है। क्योंकि इस पाइप की थर्मल कंडक्टिविटी बहुत लो है, इसलिए यह pipe hot and cold water system के साथ इजीली विदस्टैंड कर सकता है बिना किसी ब्रेकिंग और क्रैकिंग के।
यानी कि hot and cold water system के लिए यह पाइप एक बेस्ट ऑप्शन है। इस पाइप को आप सभी तरह की इंटरनल Plumbing Fittings के लिए यूज कर सकते हैं। बस इसकी इंस्टॉलेशन में थोड़ा टाइम लगता है क्योंकि इसे ज्वाइन करने के लिए इसे गर्म करना पड़ता है, इसीलिए इसकी लेबर कॉस्ट PVC और CPVC पाइप की लेबर कॉस्ट से थोड़ी ज्यादा रहती है। PPR पाइप 16 एमएम से लेकर 125 एमएम तक के साइजेस में आते हैं, जिसका लेबर रेट सोलह रुपए रनिंग फीट से चालीस रुपए रनिंग फीट तक रहता है, जो रेट पाइप के साइजेस पर डिपेंड करता है। सेकंड है PVC pipe. PVC pipe plumbing के काम में सबसे ज्यादा यूज किया जाता है, बोथ सप्लाई सिस्टम और ड्रेनेज सिस्टम में, क्योंकि यह पाइप एक तो दूसरे सभी तरह के पाइप से सस्ता होता है, जिसे मेंटेन करना भी काफी इजी रहता है, और दूसरा इसकी इंस्टॉलेशन भी काफी आसान रहती है। PVC pipes mostly grey colour का होता है, जो सिर्फ और सिर्फ कोल्ड वाटर सर्विसेज के लिए ही यूज किया जा सकता है। PVC पाइप आप गर्म पानी के लिए यूज नहीं कर सकते। तो PVC पाइप की आज के समय में बहुत ज्यादा डिमांड है, क्योंकि एक तो ये सस्ते पड़ते हैं, दूसरा ये पाइप प्लास्टिक के होने के कारण कोरोजन रेजिस्टेंट होते हैं और वजन में भी काफी हल्के रहते हैं, इसलिए इन्हें इंस्टॉल करने और हैंडल करने में कोई समस्या नहीं होती। ये बहुत ही आसानी से इंस्टॉल किए जा सकते हैं। अब अगर PVC पाइप के यूजेस की बात करें कि PVC पाइप आपको कहां कहां यूज करने हैं, तो PVC pipe mainly drain water, waste water और वेंट के लिए यूज किए जाते हैं। PVC पाइप रेजिडेंशियल प्लम्बिंग में सबसे ज्यादा वेस्ट ड्रेनेज और वेंट एप्लीकेशन के लिए यूज किए जाते हैं। यह पाइप अक्सर घर के सीवरेज सिस्टम के लिए भी यूज किए जाते हैं, यानी कि घर के vent system, waste water drainage, rain water drainage जैसे soil pipe for toilet, bathroom, kitchen और बालकनी के लिए PVC पाइप ही यूज करना चाहिए। तो अपने इजियर यूज और लाइटर नेचर के कारण PVC पाइप बहुत ही पॉपुलर है प्लम्बिंग वर्क के लिए। इसका प्लम्बर चार्ज करता है बारह रुपए से लेकर साठ रुपए पर फीट तक, जो पाइप के साइज पर डिपेंड करता है। थर्ड है UPVC पाइप, जिसकी फुल फॉर्म होती है अनप्लास्टिसाइज्ड पॉलीविनाइल क्लोराइड पाइप। यानी कि सिंपल आप इसे ऐसे समझो कि अगर PVC में से प्लास्टिक को निकाल दिया जाए तो वो बन जाता है अनप्लास्टिसाइज्ड, और प्लास्टिक निकलने के बाद ये पाइप और ज्यादा मजबूत हो जाता है, जिसे रिजिड PVC पाइप भी कह सकते हैं। UPVC पाइप्स और फिटिंग सभी तरह के रेजिडेंशियल और कमर्शियल प्लम्बिंग वर्क के लिए यूज किया जाता है, जो इंडोर, आउटडोर और कोल्ड वाटर डिस्ट्रीब्यूशन में कंसील्ड पाइपलाइन के लिए यूज किया जाता है। इसे आप गर्म पानी के लिए यूज नहीं कर सकते। UPVC पाइप सफेद रंग का होता है, जो लगभग गर्म पानी को छोड़कर घर की हर तरह की प्लम्बिंग फिटिंग में आप यूज कर सकते हैं। किसी भी तरह के केमिकल और सनलाइट का इस पाइप पर कोई असर नहीं होता। यह बहुत ही ज्यादा हाईली रेजिस्टेंट पाइप होता है। यह पाइप PVC पाइप से थोड़ा कॉस्टली जरूर पड़ता है, पर अपनी अच्छी मजबूती के कारण आज ये पाइप बिल्डिंग construction में बहुत बड़े लेवल पर यूज किया जा रहा है। अगर इस पाइप फिटिंग के लेबर रेट की बात करें तो यह पाइप आधा इंची से लेकर छह इंची तक के साइजेस में अवेलेबल है, जिसका प्लम्बर रेट है अट्ठारह रुपए से लेकर साठ रुपए रनिंग फीट तक। यह रेट भी पाइप के साइजेस पर डिपेंड करता है।
नंबर फोर है CPVC पाइप, जिसकी फुल फॉर्म होती है पॉलीविनाइल क्लोराइड पाइप। हालांकि CPVC और PVC ये दोनों ही पाइप बाहर से देखने में लगभग एक जैसे दिखते हैं, पर इनका केमिकल और मोलिकुलर स्ट्रक्चर डिफरेंट होता है, क्योंकि CPVC पाइप की मैन्युफैक्चरिंग के समय इसमें क्लोराइन ऐड किया जाता है, जिसके कारण CPVC पाइप PVC पाइप से डिफरेंट हो जाता है और CPVC पाइप 200 डिग्री तक के टेम्परेचर को हैंडल कर सकता है, जो PVC पाइप नहीं कर सकता। इसीलिए CPVC pipe hot and cold दोनों एप्लीकेशन के लिए सूटेबल रहता है, जो PVC पाइप सिर्फ कोल्ड वाटर के लिए सूटेबल रहता है। CPVC pipe hot water lines जैसे सोलर वाटर लाइन और गीजर के लिए स्पेशली रिकमेंड किया जाता है। हालांकि CPVC और PVC पाइप ये दोनों ही पाइप बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग और रिजिड है और ये दोनों ही पाइप सेम साइज और फिटिंग में अवेलेबल है। तो अपनी ड्यूरेबिलिटी, इजी टू यूज और UPVC और PVC पाइप से ज्यादा एप्लीकेशन होने के कारण CPVC पाइप इन दोनों पाइप से बहुत ज्यादा महंगा पड़ता है। CPVC और UPVC पाइप फिटिंग का लेबर रेट लगभग सेम ही रहता है, अप्रोक्स अट्ठारह रुपए से लेकर साठ रुपए रनिंग फीट तक, जो डिपेंड करता है पाइप के साइज पर। और फिफ्थ है GI पाइप, यानी कि galvanised iron pipe. GI mild steel की सीट से बनाए जाते हैं। जिन पाइप्स पर जिंक कोटिंग की जाती है इन्हें जंग लगने से बचाने के लिए, इसी कारण इन आयरन पाइप्स को गैल्वनाइज्ड आयरन पाइप्स कहा जाता है। GI pipes पहले पुराने टाइम में घर के प्लम्बिंग वर्क के लिए यूज किए जाते थे, पर आज PVC पाइप ने अपनी कम कीमत और बेटर प्रॉपर्टीज के कारण इन पाइप्स की जगह ले ली है और आज PVC पाइप ही मोस्टली यूज किए जाने लगे हैं। GI पाइप की एक बहुत बड़ी खूबी यह थी कि इन्हें आप दोनों hot and cold water lines के लिए यूज कर सकते थे, पर इनका एक नुकसान यह भी था कि अगर GI लाइन कहीं से डैमेज हो जाती थी तो इसे रेक्टिफाई करना बहुत ही मुश्किल हो जाता था। पर आज भी ज्यादातर गवर्नमेंट प्रोजेक्ट में GI लाइन ही यूज की जाती है। GI पाइप 12 एमएम से लेकर 150 एमएम तक के साइज में अवेलेबल होते हैं और इनकी लेंथ 6 मीटर तक भी अवेलेबल होती है। GI पाइप बाकी सभी तरह के पाइप से काफी कॉस्टली रहते हैं। अब अगर इनके यूजेज की बात करें तो घर के वाटर सप्लाई की पूरी इंटरनल फिटिंग के लिए आप GI pipes use कर सकते हैं, जैसे कि गैस लाइन की सप्लाई, पानी की सप्लाई और घर के अंदर दूसरे अदर लिक्विड के लिए। तो फ्रेंड्स, वैसे तो प्लम्बिंग और सैनिटरी में और भी काफी तरह के पाइप यूज किए जाते हैं, पर आपको मेनली इन पांच तरह के पाइप पर ही फोकस रखना है अपने घर की प्लम्बिंग के लिए। वैसे मैं रिकमेंड करूंगा कि अगर आपका बजट थोड़ा सही है तो आप सीधा UPVC और CPVC पाइप के साथ ही जाओ पूरी इंटरनल प्लम्बिंग फिटिंग के लिए, नहीं तो आप PVC पाइप यूज करो, बस हॉट वाटर के लिए CPVC पाइप यूज कर लो। तो I hope के अब आपको सभी तरह के पाइप्स को लेकर सभी तरह के कंफ्यूजन क्लियर है। अगर फिर भी आपका कोई डाउट या क्वेरी है तो या तो आप हमें कमेंट करें या फिर डायरेक्ट मैसेज करें हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर, आपको रिप्लाई दे दिया जाएगा। और जानकारी अच्छी लगी हो तो।